नमस्कार, आप देख रहे हैं S P N nine news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। दिल्ली के ओल्ड राजेंद्र नगर इलाके में शनिवार रात राव कोचिंग सेंटर के बेसमेंट में पानी भरने से तीन स्टूडेंट्स की दर्दनाक मौत हो गई है। मरने वालों में दो लड़कियां और एक लड़का शामिल है। घटना के बाद गुस्साए छात्रों ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया। इस बीच अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद आज इस हादसे को लेकर मेयर शैली ओबरॉय के आवास के बाहर विरोध प्रदर्शन करने की बात कही है। A B V P के अनुसार दिल्ली में नियमों की धज्जियां उड़ाकर संचालित किए जा रहे कोचिंग संस्थानों में लगातार ऐसी भयावह घटना बढ़ती जा रही है। साथ ही एम सी डी में व्याप्त अंधाधुंध भ्रष्टाचार और दिल्ली सरकार द्वारा कोचिंग माफियाओं को आश्रय दिया जा रहा है। ऐसे में ए बी वी पी खूनी और भ्रष्ट एम सी डी और दिल्ली सरकार के विरोध में दिवंगत विद्यार्थियों को न्याय दिलाने, कोचिंग माफिया पर नकेल कसने और विद्यार्थियों के जीवन के साथ हो रहे खिलवाड़ को रोकने के लिए आज दिल्ली की मेयर शैली ओबरॉय के आवास के बाहर विरोध प्रदर्शन करेंगे। वहीं हादसे पर दिल्ली मेयर शैली ओबरॉय ने कहा कि कल बहुत ही दुखद घटना हुई। जैसी ही घटना की जानकारी मिली मैं तुरंत घटनास्थल पर पहुंची। वहां पर एन डी आर एफ की टीम बचाव अभियान में लगी हुई थी। दुख की बात है कि इस घटना में तीन बच्चों की मौत हो गई। मैंने कमिश्नर एम सी डी को एक पत्र भी लिखा है जिसमें वो संस्थान जो एम सी डी के क्षेत्राधिकार में आते हैं और वहां पर कानून के विरोध बेसमेंट में कोचिंग सेंटर चल रहे हैं, उस पर सख्त कार्रवाई की बात कही है। शैली ओबरॉय ने आगे ये भी कहा कि अगर इस मामले में एम सी डी अधिकारी शामिल मिलते हैं तो उसके खिलाफ भी सख्त कार्रवाई होगी। अगर ऐसे गैर कानूनी तरीके से कोचिंग सेंटर चल रहे हैं तो उस पर कार्रवाई होगी और अधिकारियों पर भी कार्रवाई होगी। ऐसे समय में हमें आरोप प्रत्यारोप नहीं करना चाहिए, बल्कि कार्रवाई करनी चाहिए। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए S P N nine news. मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।